नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के शेष रह गए अभ्यर्थियों के लिए विशेष रूप से मैंने वीडियो बनाया है। यानी ऐसे अभ्यर्थी जो सड़सठ आठ सौ सड़सठ की चयनित सूची में चयनित होने से रह गए थे, तो ऐसे सभी अभ्यर्थी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। यहाँ पर दोस्तों आपके सभी प्रश्नों का जवाब देने का प्रयास करूंगा। लगातार दोस्तों आप लोगों के कमेंट आ रहे थे, आप लोगों के ऑन डिमांड रिक्त सीटों को लेकर के, Third Counselling को लेकर के, सेफ गुणांक को लेकर के आदि विषयों पर बात करेंगे। दोस्तों इसके पहले भी सड़सठ आठ सौ सड़सठ चयनित सूची से पहले आप लोगों के दिए हुए डेटा के आधार पर मैंने सेफ गुणांक बताया था, जो कि लगभग 95% तक सही निकल गया था। जबकि दोस्तों इतना सही होता नहीं है। इसके पहले भी मैंने सेफ गुणांक किसी और भी अगर एग्जाम्स के लिए बताए होंगे तो सत्तर पचहत्तर अस्सी परसेंट तक ही सही हो पाता है। लेकिन यहाँ पर आप लोगों ने डेटा ज़्यादा शेयर किए थे, ज़्यादा कमेंट आए थे, और इस बार भी दोस्तों आप लोगों ने अपने कमेंट लगातार आप लोगों के कमेंट में पढ़ता रहता हूँ। हर वीडियो के अंतर्गत कुछ न कुछ कमेंट आपके जरूर होते हैं, तो उन सभी दोस्तों डेटा को आधार मानते हुए मैं आप सभी को यहाँ पर सेफ गुणांक बताने का प्रयास करूँगा। रिक्त पदों को लेकर के दोस्तों ऑफिशियल डेटा जारी हुआ है समाचार पत्रों के माध्यम से, उसमें अब किसी भी तरह की कोई भी संशय वाली बात नहीं है। सीटें बढ़ेंगी घटेंगी नहीं, इतना बिल्कुल आप तय मानिए। कल भी मैंने एक वीडियो के अंतर्गत आप सभी के लिए बताया था कि जो अभी इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के अंतर्गत यानी लगभग अट्ठाईस हज़ार अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया गया है, उन अट्ठाईस हज़ार के अंतर्गत भी अभी कई जनपदों में आप देखिएगा सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी बाहर होने वाले हैं। ये अभ्यर्थी कौन से हैं? जो कि बैक पेपर वाले थे या अपीयरिंग वाले थे या फिर गलत तरीके से इन्होंने यहाँ पर नियुक्ति पत्र हासिल किया है। और जैसे जैसे शिकायतें मिल रही हैं इन अभ्यर्थियों की तरफ से, इन अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है, वैसे वैसे बीएसए के माध्यम से बीएसए के द्वारा पत्र लिखा जा रहा है संबंधित आवंटित जनपद के जिलाधिकारी को, और इनके नियुक्ति पत्र रद्द के लिए आदेश लगातार जारी किया जा रहा है। तो उस वीडियो में मैंने कोई भी पत्र सार्वजनिक नहीं किया था दोस्तों, जिन्होंने भी कंप्लेन किया था, तो यहाँ पर मैंने केवल सूचना प्रोवाइड कराई थी। और कहीं ना कहीं जो भी फर्जीवाड़ा है दोस्तों, फर्जी नियुक्ति पत्र है, उन्हें बाहर होना ही चाहिए। त्रुटि संशोधन को लेकर के दोस्तों परेशान ना होइए। त्रुटि संशोधन वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं जो एलिजिबल हैं दोस्तों, कहीं ना कहीं हमारे ही भाई बंधु हैं, तो सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी हो सकते हैं, चार छः सौ अभ्यर्थी हो सकते हैं, उनका चयन होना ही चाहिए। तो उनको लेकर के आप लोग परेशान ना होइएगा कि नहीं सीटें कम बचेंगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। हज़ारों की संख्या में अभ्यर्थियों ने सीटें छोड़ दी हैं, अनुपस्थित हुए हैं, ठीक है, पूर्व में चयनित हैं या फिर जो फर्जीवाड़ा वाले हैं। और इसी तरह से आप देखिएगा आने वाले समय में भी सीटें खाली रहने वाली हैं। इसके अलावा दोस्तों आपका जब रिजर्व ऑर्डर आ जाएगा सारी चीज़ें वहाँ से स्पष्ट हो जाएंगी। और उसके पहले दोस्तों एक बात और भी है कि जो ग्यारह सौ तैंतीस सीटों का मामला था और साथ में बाईस हज़ार सीटों का मामला, ये दोनों ही मामले आपके सुप्रीम कोर्ट में गए हुए थे।
बाईस हज़ार सीटों पर सुनवाई करते हुए माननीय जज साहब ने ये कहा था, चूँकि याचिका बाद में लगाई गई थी, रिजर्व ऑर्डर जब आपका हो गया था उसके बाद इस मुद्दे पर सुनवाई हुई थी, तो वहाँ पर जज साहब की तरफ से कहा गया था कि अभी हम इस मुद्दे पर सुनवाई नहीं करेंगे, क्योंकि सारे जो भी मैटर्स कनेक्टेड थे ये सभी मुद्दे आपके रिजर्व ऑर्डर के अंतर्गत हैं, तो एक बार ऑर्डर आप आ जाने दीजिए, सारी चीज़ें वहाँ से स्पष्ट हो जाएगी। तो ऐसा जज साहब की तरफ से स्पष्ट रूप से कहा गया था। तो इसलिए दोस्तों बाईस हज़ार सीटों को लेकर के तो मैं आप लोगों को ज़्यादा उम्मीद नहीं दे रहा हूँ, और ना ही दोस्तों सरकार इसको ऐड करने के मूड में है, जबकि ये इसी भर्ती की सीटें हैं। और अगर ये सीटें ऐड हो जाती तो कम से कम आप समझ लीजिए बाईस हज़ार अभ्यर्थियों का भला हो जाता, क्योंकि ये सभी अभ्यर्थी साठ पैंसठ जो कट ऑफ है उसको क्वालिफाई करते हैं। ऐसा नहीं कि अभ्यर्थी एलिजिबल नहीं है, केवल और केवल मेरिट में ना आने की वजह से इनका चयन नहीं हो सका। जितनी भी सीटें खाली थी उन सीटों के सापेक्ष मेरिट में न आने की वजह से ये सीटें, ये अभ्यर्थी बाहर हो गए थे। तो इसलिए दोस्तों ये नहीं कहा जा सकता कि ये अभ्यर्थी एलिजिबल नहीं थे, केवल ये कहा जाएगा कि ये अभ्यर्थी अचयनित है। सीटें जो फुल हो गई, मेरिट से जो मेरिट सूची जारी की गई उस मेरिट सूची से बाहर रह गए, कम इनके रैंक रह गए, कम गुणांक इनके रह गए। तो कहीं ना कहीं दोस्तों लगातार देखिए कोशिश करते रहेंगे आप लोग, और कोशिश जारी भी है। मैं देख रहा था दोस्तों बहुत सारे अभ्यर्थी ज्ञापन से लेकर के या फिर सचिव साहब को पत्र से लेकर के कोर्ट में याचिका से लेकर के लगातार उनके द्वारा प्रयास जारी है कि सीटों को ऐड किया जाए, जितनी भी ज़्यादा रिक्त सीटें होंगी उतने ही और अधिक अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन सुनिश्चित हो सकेगा। तो देखिए दोस्तों जो ग्यारह सौ तैंतीस सीटें हैं उनका तो ऐड होना बिल्कुल तय है, चाहे कोर्ट से ऐड हो, चाहे शासन स्तर से ऐड हो, चाहे सचिव साहब उसको ऐड करें, शासन स्तर से बात करके उन सीटों को बिल्कुल ऐड होना तय है, चाहे आज ऐड करें चाहे उसको कल ऐड करें। बाईस हज़ार सीटों को लेकर के दोस्तों प्रयास करना होगा, आखिर उन सीटों पर क्या होगा, क्योंकि जो इक्यावन हज़ार एक सौ बारह अविज्ञापित पद बताए गए थे तो वे दोस्तों कहीं ना कहीं 2018 के बाद से कोई भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं निकाली गई थी, उसके खाली हुए पद बताए गए थे। ये तो शिक्षा मित्रों के जो पद खाली हुए थे उनकी वजह से यहाँ पर ये सीटें खाली हुई थी, और उन पदों को सुप्रीम कोर्ट का आदेश था वहाँ पर आनंद यादव वाली याचिका में कि इन्हें दो भर्तियों के विज्ञापन के माध्यम से इनको भरा जाए। और आपने देखा भी अड़सठ पाँच सौ, उसके बाद फिर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में, और दोनों ही भर्तियों में शिक्षा मित्रों को वरीयता देने के लिए आदेश जारी किया गया था। फिलहाल में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर को लेकर के अभी कोई भी कंफर्म न्यूज़ नहीं है, तो जैसे ही कोई अपडेट्स होगी उसकी भी सूचना आप सभी को समय समय पर दी जाएगी। फिलहाल में दोस्तों आइए देख लेते हैं कितनी सीटें रिक्त बच सकती हैं और कितना सेफ उड़ान जा सकता है, कैटेगरी वाइज भी देख लेंगे। देखिए दोस्तों जब इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों पर जब काउंसलिंग और विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया चल रही थी तो उस समय जो विभिन्न समाचार पत्रों के माध्यम से जो ऑफिशियल डेटा सचिव साहब की तरफ से उनको जो भी जानकारी मिली थी उसके आधार पर उनके द्वारा बताया गया था कि तीस हज़ार दो सौ तीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र निर्गत किए जाएंगे, यानी लगभग एक हज़ार पद ही खाली वहाँ पर बताए जा रहे थे। उस समय भी दोस्तों मैंने सभी से कहा था कि भैया एक हज़ार सीटें नहीं, कम से कम तीन साढ़े तीन हज़ार सीटें खाली रहने वाली हैं। अभी तो ये केवल वे डेटा है जो कि बिल्कुल अनुपस्थित थे, जो आए ही नहीं। फिर जब विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया शुरू हुई वहाँ पर भी आप सैकड़ों नहीं हज़ारों की संख्या में, आप कम से कम हज़ार अभ्यर्थी मान लीजिए जिन्होंने फिर वहाँ पर ज्वाइन नहीं किया। कुछ लोगों ने तो ज्वाइन करके फिर त्याग पत्र भी दिया है, ऐसे लोग भी वहाँ पर मिले, आप लोगों ने देखा होगा। इसके बाद कुछ पूर्व में चयनित अभ्यर्थी थे, चाहे वो अड़सठ पाँच सौ के जिनको जनपद आवंटन वाली समस्या है उसका मामला भी कोर्ट में चल रहा है, उसके लिए आपने देखा था सचिव साहब से एक ऑफिशियल लेटर भी जारी किया गया था, मैंने दिखाया भी था आप सभी को। तो चाहे वे अभ्यर्थी हो एनओसी न मिलने की वजह से उनका यहाँ पर चयन या कह सकते हैं उनका जो विद्यालय आवंटन रद्द किया गया। तो इस तरह से फिर आपने देखा फाइनली यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीस शिक्षकों के नियुक्ति पत्र की या फिर इनके प्रशिक्षण की घोषणा की गई, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर में से, अब देखिए इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ के सापेक्ष जो और भी सीटें हैं लगभग चार सौ के आसपास, वे सीटें तो ऐड होंगी होंगी, उसमें एस टी की सीटें हैं प्लस स्पेशल रिजर्व कैटेगरी की सीटें हैं। अब चाहे वो सीटें स्पेशल रिजर्व कैटेगरी वाली सीटें स्पेशल रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थियों को दी जाए या फिर उन्हें यू आर बनाया जाए, अनरिजर्व बनाया जाए, एस टी की सीटें एस सी को मिलेंगी तो निश्चित रूप से एस सी के अभ्यर्थियों को कम से कम आधा पौना गुणांक और डाउन हो जाएगा, क्योंकि अब ज़्यादा अभ्यर्थी देखिए उसमें है नहीं एस एस सी वाले, जो कि अच्छे गुणांक वाले हैं, ठीक है। तो सभी के गुणांक ज़्यादा करके जो आप लोगों ने कमेंट किया दोस्तों, मैं उसके आधार पर बता रहा हूँ, कोई भी मैं हवा हवाई डेटा नहीं बता रहा हूँ। और इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर कम से कम तीन हज़ार तो सीटें यहाँ पर आपको स्पष्ट रूप से दिख जा रही है खाली, बाकी इसको आप साढ़े तीन हज़ार मान कर चलिए, पैंतीस सौ। अगर चार पाँच सौ जो भी अभ्यर्थी बिल्कुल एलिजिबल है दोस्तों, उनको मिलना चाहिए नियुक्ति पत्र, आप सभी लोग चाहते होंगे। और किसी के लिए दोस्तों यहाँ पर वो नहीं जो मैं जिस जिन्होंने भी मेहनत किया है, फर्जीवाड़ा वाले बाहर होने चाहिए, फर्जीवाड़ा वाले एक भी अभ्यर्थी नहीं रहने चाहिए, फर्जी नियुक्ति पत्र वाले। अब दोस्तों इसके बाद कितनी सीटें ओवरऑल खाली रह पाएंगे, देखिए अभी तो होना नहीं है Third Counselling, जब आपकी भर्ती पूरी हो जाएगी सड़सठ आठ सौ सड़सठ पे, उसके बाद उम्मीद करेंगे दोस्तों, चूंकि फिर यूपी टेट करवाना है, उसके बाद नई शिक्षक प्राथमिक शिक्षक भर्ती, तो उम्मीद करेंगे दोस्तों फिर तुरंत ही Third Counselling की जो प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि अभी से ही लगातार जो रिक्त पदों का ब्यौरा है उसे लगातार सचिव साहब की तरफ से मांगा जाता रहा है और सभी लगभग जिला जो बी एस ए है उनके ऑफिस से सभी डेटा दिए भी जा चुके हैं। साथ ही जो कुछ और अभ्यर्थी हैं, जैसे हर जिले से लगभग दस बारह पंद्रह अभ्यर्थी जो कि जिनके नियुक्ति पत्र रद्द किए गए थे, जिनके संशोधन पर विचार किया जाएगा, तो यानी ऐसे ही पाँच सात सौ अभ्यर्थी जरूर हो सकते हैं, तो उनके भी डेटा भेजे जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं फिर ओवरऑल जब ये सीटें आपको मालूम पड़ेगी कितनी सीटें खाली हो रही हैं, तो ये आंकड़ा कम से कम चौंतीस पैंतीस सौ के आसपास जा सकता है। और फिर जब सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों पर भर्ती भी संपन्न हो जाएगी तो कम से कम दोस्तों ये आंकड़ा आठ से नौ हज़ार हो सकता है। आठ से नौ हज़ार से आप प्लस मान करके चलिए, इससे कम सीटें खाली नहीं होंगी, कम से कम आठ से नौ हज़ार दस हज़ार हो जाए, ठीक है। उम्मीद करेंगे और भी ज़्यादा सीटें खाली हो जाए। और इसी में अगर आप जोड़ लेंगे ग्यारह सौ तैंतीस सीटों को, तो बड़े आराम से दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थियों का और यहाँ पर चयन सुनिश्चित हो सकेगा। और बाईस हज़ार सीटों को लेकर के जो भी स्थिति होगी तो एक बार रिजर्व ऑर्डर आने के बाद ही पता चल पाएगा। और आगे अगर वह मुद्दा फिर से रजिस्टर करवाया जाता है या फिर फिर से अगर उस मुद्दे पर सुनवाई होती है, तो ये जो चीज़ें होंगी दोस्तों सुप्रीम कोर्ट से रिजर्व ऑर्डर आने के बाद ही पता चल पाएगा। तो आइए देख लेते हैं कितने गुणांक तक आप लोग सेफ हो सकते हैं।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो ऑफिशियल जो रिक्त पद है, एग्जैक्ट डेटा अगर बताया जाए तो नहीं बताया जा सकता है, एक अनुमान है आठ से दस हज़ार, ठीक है। और इन भी इन आठ से दस हज़ार में भी दोस्तों कम से कम आप ये मान कर चलिए कि उसी आप रेशियो में ले लीजिए आप कि मान लीजिए फिफ्टी परसेंट उसमें अनरिजर्व की सीटें हो गई, ठीक है, क्योंकि कम ज़्यादा हो सकती हैं, कितनी कैटेगरी में कितनी सीटें खाली होंगी ये तो हमें पता नहीं है। ये तो दोस्तों तब होगा जब पूरी तरह से ऑफिशियल डेटा जारी किया जाएगा, और हो सकता है कि वो ऑफिशियल डेटा जारी न भी किया जाए, डायरेक्ट जो है आपकी Third Counselling के लिए जिला आवंटन सूची ही जारी कर दी जाए, ठीक है। तो जो भी जैसा भी होगा उम्मीद करेंगे पहले डेटा ऑफिशियल डेटा जारी हो जाए। तो इसमें आप वही मान कर चलिए, मैं वही मान करके चल रहा हूँ दोस्तों, पता नहीं है हमें, ठीक है, ऑफिशियल डेटा नहीं, कोई भी डेटा नहीं है। मान लीजिए आप इसमें फिफ्टी परसेंट you are की सीटें हो गई, ठीक है, लगभग चार पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार के आसपास। इसके बाद ट्वेंटी सेवन परसेंट आप ओबीसी का मान लीजिए, twenty one percent S C का मान लीजिए, एस टी के जो सीटें हैं बाकी स्पेशल जो रिजर्व कैटेगरी के खाली सीटें पड़ेंगी, एस टी वाली सीटें आप एस सी में जोड़ लीजिए आप, और जो स्पेशल रिजर्व कैटेगरी की सीटें उन्हें या तो आप अनरिजर्व मान लीजिए या फिर उन्हें आप स्पेशल रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए मान लीजिए, क्योंकि उनकी तरफ से भी रिजर्व पदों की मांग की गई थी, उनकी तरफ से भी याचिका डाली गई थी उन सीटों को उन्हें देने के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अभी मामला कोर्ट में है, तो उम्मीद करेंगे कि रिजर्व ऑर्डर जारी होने के बाद सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्लियर आप सभी को किस तरह से सीटों को मैंने डिवाइड किया है। ये दोस्तों केवल मैं एक आपको बताने के लिए कट ऑफ, क्योंकि ऐसे मैं कैसे बता पाऊंगा, ठीक है। तो आप इस तरह मान लीजिए। इसके बाद जो एमआरसी अभ्यर्थी होंगे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ पर भी एमआरसी जो अभ्यर्थी होंगे अनरिजर्व की सीटों पर ओवरलैप करेंगे, ठीक है। और उम्मीद करेंगे सही से जो भी चीज़ें प्रोसेस हो, किसी का भी नुकसान नहीं होना चाहिए दोस्तों, चाहे जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थी हो चाहे रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी हो। जनरल कैटेगरी में दोस्तों अगर आप पहले चयन सूची की बात कर लें सड़सठ आठ और सड़सठ की, तो वहाँ पर लगभग सिक्सटी सेवन पॉइंट वन, लगभग sixty seven point three zero four zero तक सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। कुछ जनपदों में कुछ पॉइंट कम गए हैं, कुछ ज़्यादा वाले गुणांक, कुछ जहाँ पर सीटें कम थी वहाँ पर उनका चयन हुआ है, ठीक है। और जहाँ पर ज़्यादा सीटें थी वहाँ पे कम गुणांक वाले थोड़ा सा जो एक एवरेज मान लेंगे आप तो sixty seven point four zero के आसपास तक लगभग मान के चल सकते हैं आप। तो इस हिसाब से दोस्तों, वैसे मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, इससे कम ही गई थी कट ऑफ, ठीक है। तो इस हिसाब से दोस्तों कम से कम आप लोग मान कर चलिए सिक्सटी सिक्स प्लस वाले, ठीक है। मैं कम से कम दोस्तों यहाँ पे एक सवा गुणांक तक डाउन करके चल रहा हूँ, आठ से दस हज़ार सीटों के लिए बता रहा हूँ मैं, ठीक है। कम से कम दोस्तों यहाँ पर आप मान कर चलिए सिक्सटी सिक्स प्लस वालों के चांस बनेंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट बनने चाहिए, पूरी उम्मीद है। बाकी जो सिक्सटी फाइव प्लस वाले हैं आप लोग उम्मीद मान करके चलिए दोस्तों, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको मौका मिल पाएगा, आप लोग साथ में आगे की ज़रूर तैयारी करते रहें, बीएड वाले टीजीटी में और बीटीसी वाले आने वाले प्राथमिक शिक्षक भर्ती और जूनियर के लिए ज़रूर तैयारी करते रहें, ठीक है। तो सिक्सटी सिक्स से ऊपर वाले हैं दोस्तों, उनको तो लग रहा है कि उनका श्योर हो जाना चाहिए। अब आप ये मत पूछिएगा कि नहीं सवा गुणांक में इतने अभ्यर्थी, दोस्तों जब आप नीचे गुणांक में आएंगे तो अभ्यर्थी कम मिलते हैं, बहुत हाई गुणांक पे जाएंगे वहाँ पे अभ्यर्थी कम मिलते हैं, एक मीडियम रेंज में अभ्यर्थी ज़्यादा मिलते हैं, पॉइंट पॉइंट डिफरेंस में भी आपको सैकड़ों अभ्यर्थी मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल दोस्तों मेरा जो अनुभव है मैं उसके आधार पे आप सबको सभी को बता रहा हूँ। इस तरह के जो डेटा होते हैं तो कम से कम दोस्तों एक सवा गुणांक डाउन होना चाहिए और 65 प्लस वाले बिल्कुल उम्मीद रख सकते हैं, ठीक है। 65 से नीचे दोस्तों उम्मीद नहीं है। अब ये तब उम्मीद हो सकती है जबकि बाईस सीटें आपकी ऐड हो जाए, उस स्थिति में ऐसा हो सकता है। इसके बाद देख लीजिए ओबीसी कैटेगरी में, ओबीसी कैटेगरी में दोस्तों 65 प्लस वाले, अब देखिए उसमें 66.60 तक या संभवतः 0.55 तक बताया गया था एक औसत कि इतने कट ऑफ के आसपास तक वालों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कम से कम वही एक सवा गुणांक तक मान करके चलिए। मैं 65 पॉइंट समथिंग नहीं ले रहा हूँ, मैं 65 प्लस ही ले ले रहा हूँ। बाकी दोस्तों 64 प्लस वाले उम्मीद रख सकते हैं, ठीक है, लेकिन चांसेस कम रहेंगे इनके लिए। और ये दोस्तों अगर यही बाईस सीटें अगर ऐड हो जाती है तो कहीं ना कहीं फिर 64 प्लस वाले पूरी तरह से सेफ हो जाते हैं, 100% इनका भी हो जाता है, ठीक है। तो 65 प्लस वाले अपने आप को बिल्कुल आप सेफ मान कर चलिए। ज़्यादा कम गुणांक वालों को दोस्तों मैं उम्मीद नहीं दे रहा हूँ, आप लोग उम्मीद रख सकते हैं, ऐसा नहीं कर रहा हूँ, उम्मीद रखिए, लेकिन आप लोग आगे की तैयारी जरूर करते रहें। साथ में जो जनरल के 66 प्लस वाले बात कर लें या फिर ओबीसी के 65 प्लस वाले, बिल्कुल मैं 100% कंफर्म नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, लेकिन उम्मीद आपके चांसेज आपके 100% बन रहे हैं, संभावना बन रही है। लेकिन फिर भी दोस्तों आप लोग तैयारी जरूर करते रहें आगे कि ऐसा ना हो केवल इसी भर्ती के भरोसे आप लोग बिल्कुल भी ना बैठे रहें, ठीक है। यहाँ पर हो जाता है चयन दोस्तों तो उससे अच्छा फिर कुछ हो ही नहीं सकता है। बाकी आगे की तैयारी जरूर करते रहा करें आप। इसके बाद देखिए दोस्तों एससी कैटेगरी में मैं एसटी की सीटों को जोड़ करके मान रहा हूँ, ठीक है। तो एससी कैटेगरी में दोस्तों मुझे लग रहा है 59 प्लस वाले का भी चयन हो जाएगा, जो भी भाई बहन 59 प्लस वाले भी हैं इनका भी चयन सुनिश्चित हो सकता है। और अगर ये सीटें ऐड नहीं होती हैं तो कम से कम दोस्तों यहाँ पर आप मान कर चलिए point five zero, fifty nine point five zero या सिक्स जीरो इसके ऊपर ही फिर आप उम्मीद रख सकते हैं, ठीक है। तो उनसठ प्लस वाले दोस्तों आप उम्मीद रखिए पूरी तरह से, कोई दिक्कत नहीं है। और सभी अभ्यर्थियों के लिए मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ, आप लोग तैयारी जरूर करते रहा करें आगे की, ठीक है। यहाँ पर जब सीटें आएंगी, Third Counselling होगी, यहाँ पर चयन हो जाएगा, तो फिर उसमें उससे अच्छा क्या हो, कुछ नहीं। लेकिन आप लोग तैयारी जरूर करते रहें, मैं सभी अभ्यर्थियों के लिए कह रहा हूँ। इसके बाद देखिए दोस्तों एसटी की या फिर स्पेशल रिजर्व कैटेगरी में फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे सीटें कम थी, ऑलरेडी जितने भी अभ्यर्थी थे वहाँ पर ले लिए गए थे। बाकी जो पीएच कैटेगरी में एक कैटेगरी वहाँ पर संभवतः ओटी या फिर ओआई बचती है, वहाँ पर तीन कैटेगरी बताई जाती है, जबकि चार कैटेगरी की चर्चा करते हुए वहाँ पर चार परसेंट रिजर्वेशन के लिए सरकार की तरफ से कहा गया था, कोर्ट में जो हलफनामा दिया गया था। तो वहाँ पर दोस्तों स्थिति स्पष्ट नहीं हो पा रही है, लेकिन जो भी वहाँ पर अभ्यर्थी हैं ओटी ओआई वाले, ठीक है, तो आप सभी के लिए दोस्तों वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो रिजर्वेशन है उसी के अकॉर्डिंगली आप देख सकते हैं अपने अपने कैटेगरी में, जनरल ओबीसी एससी में, और साथ में दोस्तों वहाँ पर आपके अपने कैटेगरी का भी फ़ायदा लेते हुए आप कुछ गुणांक डाउन करके देख सकते हैं। मैं आपके लिए अलग से कट ऑफ नहीं बता रहा हूँ।
क्योंकि दोस्तों आप लोगों की की तरफ से कमेंट भी बहुत ज़्यादा कम आया, शायद सब मिला करके भी पचास का आंकड़ा नहीं पहुंचा है अभी तक इतने दिनों में, ठीक है, दो ढाई महीनों में। इसलिए दोस्तों मैं कोई भी डेटा आपको नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन आप इतना बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है कि जो मैंने अभी कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताई है उसी के अकॉर्डिंगली आप थोड़ा थोड़ा आप कुछ कम करके आप देख लीजिएगा, वहीं से कुछ पॉइंट में आप थोड़ा थोड़ा करके अपने कैटेगरी का आप चूँकि आपको बेनिफिट मिलेगा इसकी वजह से। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों मेरी ये कट ऑफ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तक सही जाए, नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट तक ज़रूर सही जाए। और आप सभी को दोस्तों हमारे तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं हैं। लेकिन दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूँ, आप लोग आगे तक की तैयारी ज़रूर करते रहा करें। यहाँ पर चयन की संभावना उम्मीद बिल्कुल आप उन्हें बनाए रखिए। और कुछ पॉइंट वाले तो बिल्कुल आप श्योर हैं, और जो एक सवा गुणांक तक वाले कम वाले हैं आप लोग भी बिल्कुल उम्मीद रखें। और ज़्यादा कम गुणांक वाले दोस्तों ये आने वाले समय में ही तय हो पाएगा कि आपका भी चयन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। ये सीटों की संख्या के ऊपर डिपेंड करेगा, सीटें ऐड होती हैं कि नहीं होती, यहाँ पर कितनी सीटें खाली रह जाती हैं, ठीक है। तो थोड़ा बहुत दोस्तों प्लस माइनस इसमें हो सकता है। उम्मीद करेंगे दोस्तों वीडियो काफ़ी आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके इसको ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और साथ में जो भी मित्र नए हो यहाँ पे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thank you so much friends, thanks for watching.